ये इतिहास के आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं और उनके आंसर हैं। हो सकता है कि आपकी परीक्षा में एक दो क्वेश्चंस इससे आ जाएं, क्योंकि आप देखते हैं ना कि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी सिविल सर्विस हो या स्टेट PCS, जिसमें आप देखेंगे UP PCS, Bihar, Rajasthan, MP PSC और बाकी जो भी आपके स्टेट एग्जाम होते हैं, और आप देखते हैं वनडे एग्जाम में आप लोग देखते रहते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। तो एक बार आप लोग एक से दो बार आप लोग देख के निकल जाइएगा, ठीक है। और आप लोग जब देखा करिएगा बड़ा ध्यान लगा कर देखा करिएगा, जिस तरह से आप लोग कोई धार्मिक ग्रंथ नहीं सुनते हैं और आप देखते हैं कि आपको पूरा एक बार में ही क्लियर हो जाता है। या फिर आप लोगों ने देखा होगा कि मूवी आप लोग देखते हैं तो पूरा फोकस आपका स्क्रीन पर होता है और उसकी जो आवाज़ होती है वो आपके कानों में होती है, इसलिए आपको हर सीन याद बना रहता है। चलिए इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को देख लीजिए। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य का प्रमाण कहाँ से मिले हैं? धौलावीरा, ठीक है। ये हड़प्पा सभ्यता की बात हो रही है। देखिए हड़प्पा सभ्यता क्या है, इनके बारे में हम लोगों ने बहुत विस्तार से पढ़ा हुआ है, NCERT आपकी कवर करवाई हुई है, तो प्लेलिस्ट सूची में जाइए, सब कुछ मिल जाएगा। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से मिला है? ये मुंडक उपनिषद से। मीनाक्षी मंदिर कहाँ देखने को मिलेगा? मदुरै में। जैन धर्म के प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर समुदाय का संस्थापक कौन था? स्थूलभद्र। नंद वंश के बाद मगध पर किस राजवंश का शासन हुआ? मौर्य वंश का। आप घनानंद का नाम सुने होंगे आप लोग, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, चाणक्य के बारे में जिसे आप लोग विष्णुगुप्त भी कहते हैं। चाणक्य बचपन में किस नाम से जाने जाते थे? तो याद रखिए विष्णुगुप्त के नाम से। इनका चाणक्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त था। अशोक के किस कौन से शिलालेख में कलिंग युद्ध के, के बारे में बात की गई है? तो याद रखिए तेरहवा जो अशोक का शिलालेख है ना, ये आपका कलिंग युद्ध से है। उसके बाद आप देखते हैं कि एक तरह से अशोक का हृदय परिवर्तन हो जाता है और ये युद्ध करना छोड़ देते हैं, और एक कारण मौर्य वंश के पतन का ये भी माना जाता है, ठीक है। प्रथम शताब्दी ईस्वी में किस भारतीय बौद्ध भिक्षु को चीन भेजा गया था? नागार्जुन को। शक संवत की शुरुआत किसने की थी? कनिष्क ने। इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किससे संबंधित है? समुद्रगुप्त से। गुप्त काल का कौन सा शासक भारतीय नेपोलियन के नाम से जानते हैं आप लोग? समुद्रगुप्त को। समुद्रगुप्त को आप लोग भारतीय नेपोलियन के नाम से जानते हैं। किसने राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव रखी थी? तो ये था दंती दुर्ग। भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोदी ने। कश्मीर का अकबर के नाम से किसे जानते हैं? जैनुल आबिदीन को, ठीक है। और आप लोग देखेंगे कि अगर आप लोग अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो आप देखेंगे कि इनमें से अधिकतर क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आए हुए हैं और आने की आगे संभावना भी बनी हुई है, तो आप लोग जरूर देख लेना। भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली से निर्मित हुआ था, बलबन का मकबरा। पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर ने किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को। ये कब हुई थी? 1526 की बात है। तुकाराम किस तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? जहांगीर के। जहांगीर के। खानवा का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? बाबर और राणा सांगा के। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? जहांगीर का। किसका? जहांगीर और बाबर का। तो जहांगीर और बाबर। राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? शिवदयाल साहब। शिवदयाल साहब। किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? तो याद रखिए थे स्वामी दयानंद। स्वामी दयानंद। स्वामी सहजानंद किस आंदोलन से जुड़े हुए थे? तो बिहार का जो किसान आंदोलन था ना, इससे। भारत का प्रथम वायसराय ये लॉर्ड कैनिंग को आप लोग जानते होंगे। आधुनिक भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का अग्रणी किसे माना जाता है? लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन को। भारतीय विश्वविद्यालयों की स्थापना सबसे पहले किसके समय में हुई? लॉर्ड कैनिंग के समय में। बंगाल के बंटवारे से किस वायसराय का संबंध था? लॉर्ड कर्जन का। यानी कि कहने का मतलब है कि जब बंगाल का बंटवारा होता है उस समय वायसराय कौन था? Lord Curzon. भारतीय संघ यानी कि इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक सुरेंद्रनाथ बनर्जी साहब। इंडियन नेशनल कांग्रेस का सर्वप्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? बंबई में। 1926 में स्थापित पंजाब नौजवान भारत सभा का संस्थापक भगत सिंह। स्वतंत्रता संग्राम में सबसे कम आयु के शहीद खुदीराम बोस। आप समझिए कि बच, मतलब एक तरह से अभी आप जो बचकाना देखते हैं ना, उतनी ही उम्र में ये लोग शहीद हो गए। कोई आप देखेंगे तेरह साल, कोई चौदह साल, कोई पंद्रह साल। आप समझ सकते हैं क्या किस तरह से हमें आज़ादी मिली हुई है, लेकिन इसकी कीमत हम लोग नहीं समझते हैं। वो कहावत भी ये तो है कि जो आसानी से मिल जाता है उसकी हमें कीमत कहाँ पता चलती है। तो यही हाल है। आज देखिए क्या किस तरह से बंदरबाट चल रही हुई है। किसे भारतीय क्रांति की, की माँ कहा जाता है? तो याद रखिए भीकाजी रुस्तम कामा को आप लोग भारतीय राष्ट्र भारतीय क्रांति की माँ कहते हैं। ये आप लोग जरूर याद रखिए, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया है।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 में सूरत अधिवेशन में, ठीक है। 1931 में कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मूल अधिकारों का पर प्रस्ताव का प्रारूप किसने बनाया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। मुस्लिम लीग ने अलग मुस्लिम राज्य का समर्थन पहली बार कब किया था? ये 1940 की बात है, लाहौर अधिवेशन में। महाभाष्य की रचना किसने की? पतंजलि ने। तहकीक ए हिंद की रचना अलबरूनी ने। किस काल को फलक संस्कृति भी कहा जाता है? तो याद रखिए मध्य पुरा पाषाण काल को, ठीक है। हड़प्पा किस नदी के तट पर? ये रावी नदी के। स्वास्तिक चिन्हों की प्राप्ति कहाँ से हुई है? हड़प्पा से। बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? गया में, बिहार गया। सुने आप लोग। बुद्ध के प्रथम उपदेश को क्या कहते हैं आप लोग? धर्म चक्र प्रवर्तन। मेगास्थनीज किसके राज्य में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के में। इंडिका नाम आपने पुस्तक सुना होगा, इसी की थी। भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किसने? यूनानियों ने। चीनी यात्री हनेन सांग सर्वप्रथम किस भारतीय राज्य में पहुंचा था? कपीसा। सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख में मिलता है? हाथी गुफा अभिलेख में। किसमें? हाथी गुफा अभिलेख में। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? इपीग्राफी। अध्ययन किसका? अभिलेखों का। इसे आप लोग कहते हैं इपीग्राफी। ये जरूर याद रखिएगा। सिंधु सभ्यता के लोग किस क्षेत्र के निवासी थे? ये भूमध्य सागरीय माने जाते हैं। गौतम बुद्ध ने अपने उपदेश का सबसे पहले किस स्थान पर दिए? श्रावस्ती में। सिकंदर किसका शिष्य था? अरस्तु का। सिकंदर महान। सिकंदर का सेनापति कौन था? सेलुकस निकेटर। सिकंदर के बारे में आप लोगों ने काफी कहानियां भी पढ़ी होगी। जब उसकी डेथ होती है तो आप देखते हैं कि उसकी अंतिम इच्छा क्या थी। गूगल पर अगर नहीं पढ़ी है तो पढ़िएगा, बड़ी सीख मिलेगी। पुष्यमित्र किस धर्म का समर्थक था? ब्राह्मण धर्म का। बेसनगर में स्थित गरुड़ स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? हेलियोडोरस ने। शैव धर्म से संबंधित है। गार्गी, गार्गी संहिता क्या है? ज्योतिष ग्रंथ है। गाय, गार्गी संहिता की रचना किसने की थी? कात्यायन ने। कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी? कुजला कड़, कुजुल कडफीसस ने। कनिष्क को शासन कब प्राप्त हुआ था? 78 एडी में, ईस्वी में। भारत में शिलालेखों का प्रचलन किसने करवाया? अशोक ने। पुराणों में अशोक को क्या कहा गया? अशोक वर्धन। भरहूत स्तूप का निर्माण किसने करवाया? पुष्यमित्र शुंग ने। पुष्यमित्र शुंग ने। रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? चाइना में। आज हम देखते हैं ना, हमारा पड़ोसी है। गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त को माना जाता है। मंदिर बनाने की कला का जन्म किस काल में हुआ? गुप्त काल में। गुप्त काल से पहले आप लोगों को मंदिर के कहीं साक्ष्य नहीं मिलेंगे। भारतीय इतिहास में कौन से स्रोत प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन हैं? मिलिंद पनो। सर्वप्रथम भारत को इंडिया किसने कहा था? यूनानियों ने।
मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में किसके शासनकाल का वर्णन किया है? चंद्रगुप्त मौर्य के। प्रियदर्शिका नामक संस्कृत ग्रंथ की रचना किसने की थी? हर्षवर्धन ने। नागनंदा नामक संस्कृत नाटक की रचना किसने की थी? ये भी हर्षवर्धन ने ही। ठीक है, नागनंदा और याद रखिए प्रियदर्शिका, ये दोनों हर्षवर्धन की हैं रचनाएं। अजंता की गुफा किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किसने करवाया था? स्कंदगुप्त ने। पुष्यभूति वंश की स्थापना पुष्यभूति वर्धन ने। पुष्यभूति वंश का सबसे प्रतापी राजा हर्षवर्धन था। हर्षवर्धन गद्दी पर कब बैठता है? 606 एडी में। हर्षवर्धन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन था? शीलभद्र। किस अभिलेख में हर्षवर्धन को परमेश्वर कहा गया? तो मधुबन व बांसखेड़ा अभिलेखों में। कश्मीर का इतिहास किस ग्रंथ में है? राजतरंगिणी में। ठीक है, ये आपकी राजतरंगिणी ग्रंथ किसने लिखा था? कल्हण ने। ये भी आप लोग याद रखिए, ये भी कई बार क्वेश्चन रिपीट होता रहता है। एरन अभिलेख का संबंध किस शासक से है? भानुगुप्त से। चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग किस युग को कहा जाए? ये गुप्त युग को। सेतुबंध की रचना किस वंश के शासक ने की थी? वाकाटक। किस गुप्त कालीन शासक को कविराज कहा गया? समुद्रगुप्त को। कोका कोकारकोट वंश की स्थापना किसने की थी? दुर्लभ दुर्लभ भरवन ने। ठीक है। अवंती नगर नामक नगर को किस शासक ने बसाया था? अवंती वर्मन ने। कारकोट वंश के बाद किस वंश का उदय होता है? उत्पल वंश का। बढ़िया अजीब नाम है। सर्वप्रथम हर्षवर्धन ने कन्नौज में बौद्ध धर्म सभा का आयोजन कब किया था? ये है 643 ईसा ईस्वी की बात। हर्षवर्धन की डेथ के बाद यानी कि उसकी मौत के बाद कन्नौज पर किसका शासन हुआ? यशोवर्मन का। गुप्त वंश के किस शासक ने महाधिराज की उपाधि धारण की थी? ये था चंद्रगुप्त प्रथम। गुप्त वंश की स्थापना कब हुई? 319 एडी में। ठीक है, गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त द्वारा। याद रखिए वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त को माना जाता है, श्रीगुप्त को लेकिन शुरू में था। अगर वास्तविक आपसे पूछे तो याद रखिए चंद्रगुप्त लगाना है। हैनसांग की रचना का क्या नाम है? सी यू, यू की। ठीक है, कौन सा गुप्त शासक भारतीय नेपोलियन के नाम से प्रसिद्ध है? समुद्रगुप्त। कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्निमित्र नाटक का नायक कौन था? मालविकाग्निमित्र। स्कंदगुप्त को किस लेख से सकोपम कहा गया? तो याद रखिए काहोमस्तम लेख से। गुप्त काल के सबसे लोकप्रिय देवता विष्णु भगवान। दिल्ली में स्थित लोह स्तंभ किस सदी में निर्मित हुआ? चौथी सदी के आसपास माना जाता है, गुप्त काल के आसपास।
अमरकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की और वे किस शासक से जुड़े थे? तो अमर सिंह ने, याद रखिए, चंद्रगुप्त सेकंड से जुड़े हुए थे। हरिसेन किसका दरबारी कवि था? समुद्रगुप्त का। गुप्त काल की सोने की मुद्राओं को क्या कहते हैं? दीनार। कुमार संभव महाकाव्य को किसने लिखा? कालिदास। कालिदास की जितनी भी रचनाएं हैं इन्हें याद कर लीजिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चन हमेशा पूछता रहता है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस युग में हुई? गुप्त युग में। गुप्त युग में भू राजस्व की दर क्या थी? उपज का छठवां भाग। जो उपज होता था उसका छठवां भाग। आज तो आप देखते हैं आज क्या स्थिति है आपकी, आपका राजा कितना लेता है। नगरों का क्रमिक पतन किस युग की विशेषता है? गुप्त युग की। फाह्यान द्वारा लिखित ग्रंथ फो कोकी में किसका वर्णन मिलता है? बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का। किस वंश के शासकों ने मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक गांव अनुदान में दिए, दान में दिए? गुप्त वंश ने। महरौली स्तंभ लो, लोह स्तंभ किसकी स्मृति मानी जाती है? चंद्रगुप्त सेकंड की। समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन आपको प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख में देखने को मिलेगा। बाल विवाह की प्रथा कब आरंभ हुई? एक गुप्त युग में, और आज भी आप देखते हैं बड़ी संख्या में एक तरह से आपके बाल विवाह होते हैं। सर्वप्रथम कौन सा ग्रंथ यूरोपीय भाषा में अनुवाद, अनुदित यानी कि अनुवादित किया गया? तो याद रखिए अभिज्ञान शकुंतलम। सप्ती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरन अभिलेख मध्य प्रदेश से मिलता है। गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहां से प्राप्त हुआ? बयाना, भरतपुर, राजस्थान। किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है? रूपक। कालिदास की कौन सी कृति गिनती विश्व की सर्वाधिक प्रसिद्ध सौ कृतियों में की जाती है? तो यह है आपकी अभिज्ञान शकुंतलम, जिसका आप देखते हैं कि आपका यूरोपीय भाषा में सबसे पहले अनुवाद, एक तरह से अनुवाद किया गया था। गणित की दशमलव प्रणाली के आविष्कार का श्रेय किसे जाता है? मौर्य युग को। किस विद्वान ने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया? आर्यभट्ट ने। पालघाट मणि मणि अय्यर प्रसिद्ध वादक थे मृदंगम से, ठीक है। गंधार शैली का संबंध मूर्ति कला। सांची के स्तूप किसकी कला और मूर्ति कला को निरूपित करते हैं? बौद्धों की। ये सांची का स्तूप आपको एमपी में देखने को मिलेगा। दयाभाग का लेखक जीमूत वाहन। हिंदी दिवस कब मनाते हैं? चौदह सितंबर को आप लोग हिंदी दिवस मनाते हैं। भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी, यह कथन का किसका था? लॉर्ड एल्गिन का। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तांबे का। मनुष्य ने सबसे पहले किस जानवर को पालतू बनाया था, ये आप लोग बताइए नीचे। वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व सर आयर कूट ने। चंदनगर की बस्ती फ्रांसीसी को किसने भेंट की थी? शाइस्ता ने, खान ने। मुगल बादशाह ने किसकी, किसको, किसे नवाबी की पदवी प्रदान की थी? डोफले को। पौंडीचेरी का गवर्नर जनरल बनने से पूर्व डोफले को कहाँ का गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था? चंदनगर का। डोफले के बाद पौंडीचेरी का गवर्नर जनरल कौन बना? गोंडियो।
गोडियो। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया? 1510 की बात है। पुर्तगालियों ने सर्वप्रथम भारत में कौन सी फसल की खेती आरंभ की? तंबाकू। जो आप देखते हैं ना तंबाकू, उसी की बात की जा रही है। किसके शासनकाल में अंग्रेजों ने दिल्ली पर कब्जा किया था? शाह आलम द्वितीय के। मुंशी से गांव की संधि किस युद्ध के पश्चात हुई थी? पालखेड़ा के युद्ध के बाद। संगोला की संधि 1750, इलाहाबाद की संधि 1764, माफ करिए चौसठ के बाद पैंसठ, बक्सर युद्ध के बाद। ईस्ट इंडिया कंपनी की मान्यता कब? 1600 ईस्वी में। पांडिचेरी की स्थापना कब हुई? 1674 में। पांडुचेरी की स्थापना किसने की थी? फ्रांसिस मार्टिन ने। अंग्रेजों ने पांडिचेरी की फ्रांसीसियों से कब छीना? 1761 में। रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी वॉरेन हेस्टिंग्स। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिक। क्या पूछ रहा है? Governor general, governor general. राज्य झड़प की नीति और या फिर राज्य की किसके द्वारा लागू की गई थी? लॉर्ड डलहौजी द्वारा। राज्य झड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में लिए गए थे? झांसी, नागपुर, सतारा, जयपुर, अवध, संबलपुर। भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग। देखिए क्या पूछ रहा है, प्रथम गवर्नर जनरल अगर पूछे तो लॉर्ड विलियम बेंटिक। अगर आपसे पूछे कि भारत का प्रथम वायसराय तो लॉर्ड कैनिंग। तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने कौन सी संधि की थी? तो ये थी श्रीरंगपट्टनम की संधि। सत्रह सौ सत्तावन में क्लाइव ने किसे पराजित किया था? सिराजुद्दौला को। प्लासी के युद्ध में अंग्रेजी अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? रॉबर्ट क्लाइव ने। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौसठ, इसी के बाद आप देखेंगे इलाहाबाद की संधि होती है। बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो कर रहा था। सुगोली सुगोली की संधि किस किसके बीच हुई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के बीच। आज भी तो आप देखते रहते हैं इस संधि पर काफी विवाद चलता रहता है भारत और नेपाल के बीच। टीपू सुल्तान की डेथ कहाँ हुई थी? श्रीरंगपट्टनम में। ठगी प्रथा के उन्मूलन में कौन से गवर्नर जनरल की प्रमुख भूमिका थी? विलियम बेंटिक की। बोडियार किसके शासन का शासक थे? मैसूर रियासत के। टीपू सुल्तान की राजधानी श्रीरंगपट्टनम। क्लाइव को बंगाल का गवर्नर जनरल कब बनाया गया? सत्रह सौ सत्तावन को। द्वैध शासन का अंत किसने किया था? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। अंग्रेजों का सबसे अधिक विरोध किसने किया था? मराठों ने। मराठे। प्रशासनिक अव्यवस्था के आधार पर डलहौजी ने कौन सा राज्य ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया था? तो अवध। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव ये 1835 के आसपास। भारत में डाक टिकट किसने आरंभ किया? लॉर्ड डलहौजी ने। अवध में स्वायत्त राज्य की संस्थापक कौन था? सादत खां बुरहान उल मुल्क। सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति किससे संबंधित है? वॉरेन हेस्टिंग्स से। किस भारतीय रॉबर्ट क्लाइव के ने बिहार के दीवान बनाया था? राजा सीताब राय को, सीताब राय को। महाराणा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी खड़क सिंह हुए। स्थायी बंदोबस्त का सिद्धांत किसने दिया? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। सहायक संधि प्रणाली के जनक लॉर्ड वेलेजली। महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र किसने पढ़कर सुनाया था? लॉर्ड कैनिंग ने। रंजीत रंजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? सुकरचकिया। किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की थी? तो मीर कासिम ने। बक्सर के युद्ध में के समय दिल्ली का शासक शाह आलम द्वितीय था। टीपू सुल्तान की मौत ये आप देखेंगे उन्नीस सत्रह सौ निन्यानवे में। डिंडीगोल क्या था? तमिलनाडु के एक शहर का नाम था डिंडीगोल। किसके समय में कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? वॉरेन हेस्टिंग्स से। ब्रिटिश भारत राज्य क्षेत्र के विस्तार का अंत किसके समय हुआ? डफरिन के समय। ठगों का दमन किसने किया था? कर्नल स्लीमैन ने। किसने ग्रामीण जाटों को एक सैनिक शक्ति के रूप में गठित किया था? चूरामन या फिर ऐसे आप लोग चूना मन, मनी भी बोलते हैं। किस राजा जाट को जाटों के अफलातून और आदरणीय व विद्वान व्यक्ति कहा गया? सूरजमल को। लोहगढ़ नामक किला किसने बनवाया था? बंदा बहादुर ने। किस मुगल बादशाह के आदेश पर बंदा बहादुर की हत्या की गई थी? फर्रुख सियर के। पंजाब में सिख राज्य के संस्थापक कौन थे? रंजीत सिंह। रंजीत सिंह ने किस स्थान पर अधिकार करने के बाद महाराजा की उपाधि धारण की थी? लाहौर। रंजीत सिंह व अंग्रेजों के बीच कौन सी संधि हुई थी? अमृतसर की संधि। अमृतसर की संधि किस नदी के दोनों ओर के राज्य क्षेत्र के बीच सीमा निर्धारित करती थी? सतलज नदी। सतलज नदी। भारत के किस गवर्नर जनरल के समय सिंध का विलय अंग्रेजी राज्य में किया गया? लॉर्ड एलन बरो। सिंध विजय का श्रेय किसे दिया जाता है? सर चार्ल्स नेपियर को। भारत में सहायक संधि का जन्मदाता डुप्ले था। सहायक संधि को सुनिश्चित एवं व्यापक स्वरूप किसने प्रदान किया था? लॉर्ड वेलेजली ने। पंजाब के राजा रंजीत रंजीत सिंह की राजधानी कहाँ थी? लाहौर। गोद प्रथा प्रतिबंध किस गवर्नर जनरल ने लगाया था? लॉर्ड डलहौजी ने। यानी कि आप अब देखिए किसी को गोद लेते हैं तो वो राजा नहीं बन पाएगा आगे। डेनमार्क की प्रथम व्यापारिक कंपनी का गठन 1616 में। कश्मीर का अकबर जैनुल आबादीन को। बीज बीजगणित के क्षेत्र में अपने विशेष योगदान के लिए किसे जाना जाता है? भास्कर को। सबसे पुराना वाद्य यंत्र वीणा। किस बेहद मंदिर की आरंभिक कल्पना और निर्माण सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल में हुआ? अंकोर वाट के मंदिर की। अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ? आंध्र प्रदेश में। सलहर के युद्ध में मुगल सेना को किसने हराया था? शिवाजी ने। सलहर का युद्ध कब हुआ था? सोलह बहत्तर में। किसे रंगीला बादशाह कहा जाता है? मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह कहते हैं। भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय का मकबरा कहाँ है? रंगून, यंगून, म्यांमार में, क्योंकि आप देखते हैं अंतिम दिनों में वहीं चले गए थे। अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? आठ बार। आप समझ रहे हैं कि बार बार लूटा। नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण कब किया? सत्रह सौ उनतालीस में। शिवाजी के समय कितना राजस्व वसूला जाता था? भू राजस्व का तैंतीस परसेंट। आगरा का, आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण जहां आरा ने। किस सिख गुरु ने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा था? गुरु गोविंद सिंह ने। गुरु नानक का जीवन परिचय किस सिख गुरु ने लिखा? गुरु अर्जुन देव ने। औरंगजेब के शासनकाल में बंगाल का नवाब कौन था? मुर्शिद कुली खां। शिवाजी की डेथ यानी कि मौत कब होती है? बारह अप्रैल सोलह सौ अस्सी में। औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण कब कराया? सोलह सौ उन्यासी में। सामूगढ़ का युद्ध सोलह सौ अंठावन में। जहांगीर की पहली, जहांगीर की पत्नी नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? मेहरुन्निसा। हैदर अली मैसूर के शासक कब बने? सत्रह सौ इकसठ में। और आप सभी को मालूम होगा कि सत्रह सौ अड़सठ में आपका क्या हुआ था? तीसरा पानीपत का युद्ध। नादिर शाह कहाँ का शासक था? ईरान का। कहाँ का? ईरान का। माधव राव नारायण पेशवा कब बने? ये सत्रह सौ इकसठ की बात है। गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव कब रखी थी? ये सोलह सौ निन्यानवे की बात है। किस गुरु ने विद्रोही मुगल राजकुमार की सहायता व धन व मन से की थी? तो गुरु अर्जुन देव की। और आगे चल के आप देखते हैं कि इन्हें डेथ की सजा भी मिली थी। सैयद बंधुओं का पतन किसके समय हुआ था? मोहम्मद शाह के। फर्रुख सियर किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना था? सैयद बंधु। भारत पर आक्रमण करने वाले किस ईरानी शासक को ईरानी का, ईरान का नेपोलियन कहा जाता है? नादिर शाह को। किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? अवध के शासक। आदि ग्रंथ का समायोजन किसने किया था? गुरु अर्जुन देव ने। गुलाम वंश को और किन नामों से जानते हैं? इलवरी, ममलुक या फिर दास वंश, इन्हें भी याद रखिएगा। दिल्ली का पहला तुर्क शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था। किस की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्वयं को लाहौर का स्वतंत्र शासक घोषित किया था? मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी। कुतुब मीनार भी आप लोगों ने सुना होगा। किस सेनापति की मदद से कुतुबुद्दीन ने बंगाल को अपने अधीन किया था? कैमाज रूमी। कुतुबुद्दीन ने बंगाल का सूबेदार किसे नियुक्त किया था? अली मर्दन खां को। कुतुबुद्दीन ऐबक को उसकी उदारता की वजह से क्या कहा जाता था? लाख बख्श। कुतुब मीनार किसने बनवाई थी? ये याद रखिए, शुरू करवाई थी आपकी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। दिल्ली में कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो याद रखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने।
कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कब और कैसे हुई? तो याद रखिए 1210 की बात है, चौगान खेलते हुए ऐबक घोड़े से गिर गया था, ठीक है, और इसकी डेथ हो गई थी। ऐबक का मकबरा कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा लाहौर में। कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत के बाद किससे दिल्ली का शासक बनाया गया था? आराम शाह को। इल्तुतमिश को किसने शासक बनाया था? दिल्ली के अमीरों ने। तुर्कान ए चहल गामी गानी क्या था? 40 तुर्क सरदारों का एक दल होता था, इसे इल्तुतमिश ने बनाया था। इल्तुतमिश के शासनकाल में किसने पश्चिम उत्तर भारत पर आक्रमण किया था? मंगोल शासक चंगेज खान ने। किसने उज्जैन पर आक्रमण कर महाकाल का मंदिर लूटा था? इल्तुतमिश ने। ये बारह सौ छत्तीस पैंतीस, बारह सौ चौंतीस पैंतीस की बात है, माफ करिए। इल्तुतमिश ने कौन सी व्यवस्था लागू की थी? इक्ता। दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासक रजिया 1236 में वह दिल्ली की गद्दी पर बैठी थी, रजिया सुल्तान। रजिया बेगम ने किसको अमीर याकूत नियुक्त किया था? जलालुद्दीन याकूत को। रजिया की मृत्यु कब और किसने की थी? इल्तुतमिश के एक पुत्र बहराम शाह ने सत्ता हत्या ली और भटिंडा से दिल्ली आते वक्त रजिया व अल्तुनिया की हत्या कैथल के निकट कर दी गई थी। तो उस समय भी आप देखते हैं कि इस तरह की मारकाट वाली राजनीति चलती थी। इतिहासकार मिन्हाज उस सिराज के मुताबिक रजिया का पतन का कारण उसकी स्त्री होना। पृथ्वीराज रासो ग्रंथ चंदबरदाई ने लिखा था। प्रसिद्ध लोहागढ़ किसे किसे जिले में है? भरतपुर, राजस्थान। सुभाष चंद्र बोस को किसने सबसे पहले नेताजी कहकर संबोधित किया था? तो याद रखिए थे एडोल्फ हिटलर। अंग्रेजों के खिलाफ पहला विद्रोह किसने शुरू किया था? सन्यासियों ने। आनंद मठ की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी। भारतीय सुधार समिति की स्थापना दादा भाई नौरोजी। भारतीय सुधार समिति की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो अठारह सौ सतासी में इंग्लैंड में। किसने कहा था कि कांग्रेस केवल सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? तो ये डफरिन ने कहा था। कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है, ये किसका मानना था? अरविंद घोष का। कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिक हैं, ये बयान किसने दिया था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। उस समय आप लोग भली ना ऐसे माने, आज तो आप लोग मानते होंगे, उस समय तो अलग परिस्थिति थी। आज की कांग्रेस उस समय की कांग्रेस में जमीन आसमान का फर्क था। आज आप देख रहे हैं किस तरह से पतन हो रहा है। धन विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? नौरोजी दत्त और बाचा ने। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय कौन थे? दादा भाई नौरोजी। बंगाल विभाजन की घोषणा कब और किसने की थी? तो 20 जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन ने।
बंगाल विभाजन के विरुद्ध में किस आंदोलन की घोषणा हुई थी? स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन की घोषणा कब और कहाँ हुई थी? 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज की मांग प्रस्तुत की गई थी? सन 1906 में कलकत्ता में हुए अधिवेशन में। किसने पहली बार कांग्रेस के अधिवेशन में स्वराज की मांग प्रस्तुत की थी? दादा भाई नौरोजी साहब ने। किस अधिवेशन के बाद कांग्रेस दो दलों में विभाजित हुई थी? सूरत अधिवेशन 1907 में। सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? इस नाम को भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है कि जब दो दलों में बटी कांग्रेस सूरत अधिवेशन में, उस समय इसकी अध्यक्षता किसने की थी? रास बिहारी बिहारी बोस। आमार सोनार बंगला गीत का को रविन्द्रनाथ टैगोर ने कब लिखा? स्वदेशी आंदोलन के अवसर पर। किस समाचार पत्र का प्रकाशन वरेंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने किया था? युगांतर का 1905 में। किसने अनुशीलन समिति का गठन किया था? पी मित्रा ने। अनुशीलन समिति का उद्देश्य क्या था? खून का बदला खून। अनुशीलन समिति की कितनी शाखाएं खोली गई थी? 500। अभिनय अभिनय भारत नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? ये थे विनायक दामोदर सावरकर 1904 में। और आज भी आप देखते हैं कई पार्टियां इनके नाम पर वोट बैंक बटोरती रहती हैं। बम बनाने की कला सीखने के लिए कौन पेरिस गया था? अभिनव भारत संघ संगठन के सदस्य पी एन बापट। महाराष्ट्र में क्रांतिकारी आंदोलन उभारने का श्रेय किस पद को जाता है? केसरी बाल गंगाधर तिलक के पद को। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल ने। इंडियन होम रूल लीग की स्थापना कब और किसने की? 1905 में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। मुस्लिम लीग का उदय किस सम्मेलन में हुआ था? 30 दिसंबर 1906 को ढाका के नवाब सलीम उल्मा उल्ला खां के निमंत्रण पर हुआ सम्मेलन में, ठीक है, याद रखिए 1906 में। मुस्लिम लीग का संविधान कब और कब बना? ये 1907 में कराची में। अमृतसर अधिवेशन में मुस्लिम लीग का पहला अध्यक्ष कौन बना था? आगा खां। विलियम कार्जन वाइली की गोली मारकर हत्या किसने की थी? मदन लाल ढींगरा ने। किस वायसराय ने इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज पंचम और मेरी का स्वागत के लिए दिल्ली में भव्य दरबार का आयोजन किया था? सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ ग्यारह की बात है बात है लॉर्ड हार्डिंग ने। ब्रिटिश राज में दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? 1905 में इसकी घोषणा हुई थी और कलकत्ता से राजधानी दिल्ली पहुंची थी 1912 में। ये भी आप लोग पॉइंट पॉइंट याद रखिए। लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने की योजना किसने बनाई थी? रास बिहारी बोस ने। गदर पार्टी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? 1 नवंबर 1913 में सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। गदर पार्टी के नेतृत्व में किसके नेतृत्व में बनी थी? लाला हरदयाल। गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन बने थे? सोहन सिंह भाकना।
महात्मा गांधी को केसर ए हिंद की उपाधि कब नवाजा गया था? 1915 में। और आप देखते हैं कि प्रथम जो विश्व युद्ध होता है उसमें गांधी जी ने अंग्रेजों की काफ़ी मदद भी की हुई थी। किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम दल और गरम दल में एकता हो गई थी? तो लखनऊ अधिवेशन में 1916 में। मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी? लखनऊ अधिवेशन में। स्वशासन के लिए बाल गंगाधर तिलक ने किस संस्था की स्थापना की थी? Home rule, home rule league. ये मार्च 1916 की बात है, पूना में। एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना कब और कहाँ की थी? सितंबर 1916 की बात है, मद्रास में। एनी बेसेंट के नेतृत्व में स्थापित होम रूल लीग के प्रथम सचिव कौन थे? जॉर्ज अरुंडेल। महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब और कब कहाँ की थी? 1916 में अहमदाबाद में। चंपारण आने के लिए गांधी को किसने आमंत्रित किया था? तो बिहार के किसान, किसान नेता थे राजकुमार। और आप देखिए ये 1917 की बात है। आप सभी जानते हैं कि गांधी को चंपारण की जरूरत थी और चंपारण को गांधी की जरूरत थी, क्योंकि आप जानेंगे कि 1916 में तक कोई गांधी जी को ज़्यादा जानता नहीं था और चंपारण से ही आप देखें गांधी जी चर्चित हुए। चंपारण का आंदोलन कब? 1917 में। चंपारण विद्रोह के कारण कांग्रेस को कौन सी प्रथा समाप्त करनी पड़ी? तिनकठिया प्रथा। महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल किसके समर्थन में की थी? तो याद रखिए 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूरों के हड़ताल के समर्थन में। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिया है। रॉलेट का कब लागू हुआ था? 19 मार्च 1919 को। काला कानून कहा था इसे। गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल कब शुरू की थी? 6 अप्रैल 1919 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड के पीछे वजह क्या थी? डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी हुई थी और इसके विरोध में आपने देखा होगा कि एक जनसभा हो रही थी जिस पर जनरल डायर ने आधाधुंध गोलियाँ चलवा दी थी और कई लोगों की डेथ हुई थी इसमें। जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था? हंसराज ने। अब आप समझिए कि यहीं के गद्दार होते हैं। आज भी तो आप देखते हैं कहाँ से बाहर से इतना सामान आ जाता है, विस्फोटक, यहीं से कोई मिला रहता है। तो ये बहुत पुरानी चली आ रही है। सिंधिया को भी आप लोगों ने काफ़ी पढ़ा होगा, अंग्रेजों की मदद की, झांसी की रानी को मरवा दिया। किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दिया? शंकरन नायर। और याद रखिए, अगर आप लोगों को लगता है कि सिंधिया के बारे में आपको बड़ी दिलचस्पी है रानी लक्ष्मीबाई के बारे में, तो कोई इतिहास की स्पेशल बुक्स उठा के देखिए, उसमें साफ साफ शब्दों में, उसमें किसी का प्रभाव नहीं देखा गया, ना किसी के पैसे का, ना किसी के दबाव का। उसमें साफ एक शब्द लिखा हुआ है कि सिंधिया गद्दार था और उसने अंग्रेजों के साथ मिलकर रानी लक्ष्मीबाई को मरवाया था। इस तरह के शब्द आपको देखने को मिलेंगे ज़्यादा। किसी की अध्यक्षता में ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की आठ सदस्यीय जांच समिति गठित की थी? लॉर्ड हंटर ने। कांग्रेस ने किसके नेतृत्व में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए आयोग गठित किया था? मदन मोहन मालवीय। इस आयोग के अन्य सदस्यों में मोतीलाल नेहरू थे और गांधी जी भी थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड की किस व्यक्ति की संपत्ति थी? जल्ली नाम के व्यक्ति की। पूरे देश में खिलाफत दिवस कब मनाया गया? 19 अक्टूबर 1919 को। हिंदू मुसल मुसलमानों की, की संयुक्त कांग्रेस की कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने कब की थी? 23 नवंबर 1919 को। इस समय आप देखेंगे हिंदू मुसलमानों में काफ़ी अच्छी एकता रही है। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? 1 अगस्त 1920 को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन की पुष्टि किस अधिवेशन में की थी? दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में। वह कौन थे जिन्होंने असहयोग आंदोलन पर असहमति जताई और कांग्रेस से बाहर हो गए थे? मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट और बिपिन चंद्र पाल। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को कब स्थगित किया था? 5 फरवरी 1922 को। आपने सुना होगा चौरी चौरा का कांड हो गया था उसी में। गांधी जी ने कब गिरफ्तार कर छह वर्ष की कैद सजा सुनाई गई थी गांधी जी को? तीन मार्च तेरह मार्च 1922 को। स्वास्थ्य संबंधी कारणों को देखते हुए गांधी जी को कैद से कब रिहा कर दिया गया था? 5 फरवरी 1924 को। मेवाड़ भील आंदोलन का नेता कौन था? मोतीलाल तेजावल। आप देखिए, किसी की आप लोगों को लगता है कि महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल या किसी भी नेता का उस समय कि योगदान नहीं है आज़ादी में, तो उसकी Biography आप लोग पढ़िए। कोई अपनी खुशी के लिए थोड़ी जेल जाएगा, इतनी यातनाएं थोड़ी झेलेगा। देखिए, मैं बार बार बोलता हूँ आपसे, आज के नेताओं से आप लोग उस समय के नेताओं की तुलना नहीं कर सकते हैं। जमीन आसमान का फर्क दिखाई देगा आपको। आज के तो आप देख रहे हैं कि मतलब ही है, आप कितनी भी भक्ति करते रहिए। मेवाड़ भील आंदोलन कब शुरू हुआ? 1922 में। स्वराज पार्टी की क, की कब और किसने स्थापना की थी? 1923 में इलाहाबाद में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने। महात्मा गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष किस अधिवेशन में चुने गए थे? बेलगांव अधिवेशन 1924 में। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब और किसने की थी? सचिंद्र सन्याल ने 1924 में। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की नींव किसने रखी थी? भगत सिंह ने 1928 में। काकोरी कांड कब? 9 अगस्त 1925 को। सरकारी खजाना लूटने का विचार किसका था? रामप्रसाद बिस्मिल का। काकोरी कांड में किससे आजीवन कारावास की सजा मिली थी? सचिंद्र सान्याल को। रामप्रसाद बिस्मिल क्या कहते हुए फांसी के फंदे पर झूल गए थे? मैं ब्रिटिश राज के पतन की इच्छा करता हूँ। आप समझिए कि डेथ हो रही, मतलब सामने मौत खड़ी हुई है, फिर भी जुनून में कोई कमी नहीं है।
पहला भारतीय क्रांतिकारी मुसलमान कौन था जो देश की स्वतंत्रता के लिए फांसी पर लटक गया था? अशफाक उल्ला खान। अशफाक उल्ला खान। और आप लोग देखिए, हमारे कर्म ही, हम जो कर्म कर रहे हैं वही इतिहास में लिखा जाएगा। और आज आप देखिए कि उनकी अगर कर्म अच्छे ना रहे होते तो हम लोग पूजा उनके बारे में थोड़ी पढ़ रहे होते, उनका सम्मान थोड़ी कर रहे होते। हम सिंधिया का कहाँ सम्मान करते हैं, और दूसरी तरफ आप रानी लक्ष्मीबाई को देखिए, हम उनका सम्मान करते हैं। तो ये तो देखिए ज़िंदगी हकीकत में होती है। आप हो सकता है कि आप 200 साल जी जाएँ, कोई 15 साल, कोई 20 साल में। हो सकता है कि 200 साल जीने वाला अपना नाम ना छोड़ जाए, उसे कोई पूछने वाला ना हो, और जो 15-20 साल जिए वो हो सकता है कि पूजा जाए। तो इतिहास का है, सब कुछ लिखा जाता है इतिहास में। स्त्रियों ने स्वयं के अधिकारों के लिए आंदोलन करने के उद्देश्य से किस संस्था की स्थापना की थी? अखिल भारतीय महिला संघ, 1926 की बात है। व्हाइट मैन कमीशन किसे कहा जाता है? साइमन कमीशन को। साइमन कमीशन भारत कब आया था? 3 फरवरी 1928 को। साइमन कमीशन को विरोध विरोध नहीं करने वाले कौन से दल थे? जस्टिस पार्टी और पंजाब यूनियन पार्टी। किस बिल के विरोध में बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में खाली बेंचों पर बम फेंका था? Public safety bill. इस बम फेंकने का, मारने का किसी को उद्देश्य नहीं था, बस जगाने का उद्देश्य था, वरना भरी कुर्सियों पर फेंकते ना, आप समझ रहे हैं। किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया था? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। किसकी अध्यक्षता में कांग्रेस ने लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया? जवाहरलाल नेहरू ने। की में मध्य रात्रि को जवाहरलाल नेहरू ने किस नदी के तट पर नौ गेह तिरंगे झंडे को फहराया था? रावी नदी। पहली बार तिरंगा कब फहराया गया था? 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वतंत्रता दिवस मनाने का प्रस्ताव पारित किया गया था? लाहौर अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को। और आप देखते हैं कि 26 जनवरी को आपका आगे चल के 26 जनवरी को ही आपका संविधान पूरी तरह से लागू हुआ और गणतंत्र के रूप में आप बने 1950 में। गांधी जी ने दांडी यात्रा कब और कहाँ से शुरू की थी? 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से। साबरमती आश्रम से दांडी तक गांधी जी को पहुंचने में कितने दिनों का वक्त लगा था? 24 दिनों का। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना किससे यात्रा से की थी? नेपोलियन की एल्बा पेरिस यात्रा से। किस समझौते के बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन खत्म किया था? गांधी इरविन पैक्ट। ये 8 मार्च 1931 की बात है। गांधी इरविन समझौता को और किस नाम से जानते हैं? दिल्ली समझौता। किस गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था? दूसरा गोलमेज सम्मेलन में। याद रखिए, कांग्रेस की तरफ से एक बार ही एक केवल भाग लिया गया, पहले दूसरे में, ठीक है। दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? 7 सितंबर 1931 को। तीन गोलमेज सम्मेलन में के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड। ठीक है, किन है दलित के प्रतिनिधि के तौर पर, तौर पर तीनों गोलमेज सम्मेलन में बुलाया गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब, इन्होंने तीनों में लिया भाग। किस गोलमेज सम्मेलन की असफलता के बाद गांधी जी ने पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था? दूसरे गोलमेज की असफलता के बाद 3 जनवरी 1932 के बाद। सविनय अवज्ञा आंदोलन को अंतिम रूप से कब वापस लिया गया? 7 अप्रैल 1934 को। सविनय अवज्ञा आंदोलन में किस सैन्य टुकड़ी ने पठान सत्याग्रहियों पर गोली चलाने से इनकार किया था? तो ये थी आपकी गढ़वाल राइफल्स। सुखदेव, भगत सिंह और राजगुरु को फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को। इन तीनों नामों को एक साथ याद रखिएगा, कई बार आपको दो दे देता हो, पूछ लेता है कि इनमें से कौन तीसरा व्यक्ति था जिन्हें इनके साथ फांसी दी गई थी, तो सुखदेव, भगत सिंह, राजगुरु। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना 1934। सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? उन्नीस सौ उनतालीस में। महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तावित किस प्रत्याशी को हराकर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? पट्टाभी सीतारमैया को। और आप सभी जानते हैं कि पट्टाभी सीतारमैया की हार को गांधी जी ने अपनी हार बताया था, इसीलिए आगे चल के आप देखते हैं कि सुभाष चंद्र बोस इस्तीफा दे देते हैं अपना। सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के ही भीतर किस गुट का गठन किया था? फॉरवर्ड ब्लॉक। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब? 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को। फ्री इंडियन लीजन नामक सेना किसने बनाई थी? सुभाष चंद्र बोस ने। भूतपूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल डायर की गोली मारकर हत्या किसने की थी? ऊधम सिंह ने। ऊधम सिंह कहाँ के रहने वाले थे? पंजाब के सुनान नामक स्थान के। भारत से अलग होकर पाकिस्तान राष्ट्र की मांग कब की गई थी? 24 मार्च 1940 को। मुस्लिम के लिए, मुस्लिम के लिए अधिवेशन में अलग राष्ट्र पाकिस्तान की मांग लाहौर अधिवेशन में। किसने दिल्ली अधिवेशन में पाकिस्तान नाम का प्रस्ताव पहली बार रखा? खजी, खलीकुज्जमान ने। अंग्रेजों भारत छोड़ो का प्रस्ताव, भारत छोड़ो का प्रस्ताव कांग्रेस ने कहाँ पास किया था? वर्धा में। गांधी जी ने भारत छोड़ो प्रस्ताव को कांग्रेस कार्य समिति ने कब स्वीकार किया? 8 अगस्त 1942 को। आजाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सबसे पहले किसके मन में आया था? कैप्टन मोहन सिंह। कैप्टन मोहन सिंह। भारत आजाद हिंद फौज का सफलतापूर्वक स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? रास बिहारी बोस को। सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 23 जनवरी उन्नीस अठारह सौ संतानवे को कटक उड़ीसा में। ठीक है, 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को। आजाद हिंद फौज में महिलाओं के लिए बनाई गई ब्रिगेड का नाम लक्ष्मीबाई रेजिमेंट। अंडमान निकोबार द्वीप का ने, का नेताजी ने क्या नाम रखा था? शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप। आजाद हिंद की अभियुक्तों की तरफ से किसने पैरवी की थी? जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर सप्रू, भोला भाई देसाई और के एन काटजू ने। वायुसेना के सैनिकों ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ कब और कहां हड़ताल की थी? 20 फरवरी 1946 में कराची में।
कांग्रेस ने कब कैबिनेट मिशन योजना स्वीकार की थी? तो 25 जून 1946 को। मुस्लिम लीग ने किस दिन पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया था? 27 मार्च 1947 को। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार गठन का गठन कब हुआ था? एक था आपका 27 सितंबर 1946 को। कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार किए जाने के बाद संविधान सभा के निर्माण के लिए कब चुनाव हुए? जुलाई 1946 की बात है। मुस्लिम लीग ने सीधी कार्यवाही दिवस कब मनाया था? 16 अगस्त 1946 को। जिस समय भारत को आज़ादी मिली उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? क्लीमेंट एटली। ठीक है, एटली। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली किस पार्टी से थे? Labour party. फणेंद्र घोष की हत्या किसने की थी? बैंकुट शुक्ल ने। कांग्रेस का प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष कौन था? जॉर्ज यूल। मैं देश की बालू से ही से ही कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा, ये कथन किसका था? महात्मा गांधी ने। जब आप देखेंगे महात्मा गांधी गुस्सा हो गए थे। डंडा फौज का गठन चमन द्वीप पंजाब में। नील की खेती करने वालों पर अत्याचार का जिक्र किस नाटक में है? दीनबंधु मित्र के नाटक नील दर्पण में। राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन किसने शुरू किया था? मजहर उल हक ने। निरंकारी आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? दयाल दास ने। ब्रह्म समाज का प्रतिज्ञापत्र किसने तैयार किया था? देवेंद्र नाथ ठाकुर ने। देव समाज के संस्थापक कौन थे? शिव नारायण अग्निहोत्री। अरुण स्त्री सभा की स्थापना कहाँ? कलकत्ता में। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना लखनऊ में। स्वामी विवेकानंद ने कब कहाँ विश्व धर्म सम्मेलन को संबोधित किया था? शिकागो में। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, अठारह सौ तिरानवे में। दिल्ली षड्यंत्र केस में किसके द्वारा मुखबरी की गई थी? दीनानाथ। अलीपुर केस में कौन सरकारी गवाह बन गया था? नरेंद्र गोसाई। इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह साहब ने दिया था। सबके लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर का नारा किसने दिया था? नारायण गुरु ने। सवर्ण हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। और आप देखिए कि जब जब आप देखिए कि समाज में इन नेताओं का काम ही होता है, अंग्रेजों का जो काम रहा है फूट डालो राज करो, वही आज के नेताओं का भी आप देख रहे हैं। हिंदू में बांटिए, जाति में नीच जाति, ऊंचली जाति, ब्राह्मण, शूद्र, इस तरह से बांटते रहते हैं। और आप देखिए कि जिस दिन पूरा भारत एक हो जाए, हम लोग भी आप समझिए कि अमेरिका को टक्कर देने निकल जाएंगे। और आप देखिए कि फूट डली हुई है, शिक्षा पर कभी बात होती नहीं है, रोजगार पर कभी बात होती नहीं है। और सही भी बात है, जहाँ चुनाव अगर धर्म के नाम पर जीते जाते हैं वहाँ काम की क्या ज़रूरत है। मैं एक क्रांतिकारी के रूप में काम करता हूँ, यह कथन किसका था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। गांधी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने।
सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु देशबंधु चितरंजन दास। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, ये आप लोग बताइएगा। भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक स्वामी दयानंद सरस्वती। 19वीं शताब्दी के भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को। अखिल भारतीय हरिसन हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद से संबंधित है, इन्हीं के जन्मदिन के रूप में मनाते हैं। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक विवियन डेरोजियो थे। कांग्रेस ने किसकी अध्यक्षता में भारत छोड़ो आंदोलन को पारित किया था? मौलाना अबुल कलाम आजाद की। लोकहितवादी के नाम से जाना जाते हैं गोपाल हरि देशमुख। बिना ताज का बादशाह किसे कहा जाता है? सुरेंद्र नाथ बनर्जी को। हार्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? ए ओ ह्यूम को। कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी। इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। बिना अपील बिना वकील बिना दलील का कानून किसे? रॉलेट एक्ट को कहा गया था, इसीलिए कानून काला कानून कहा गया था। खिलाफत आंदोलन की शुरुआत मोहम्मद अली और शौकत अली ने 1920 में। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लेने वाले नेता भीमराव अंबेडकर साहब थे। पाकिस्तान शब्द का जन्मदाता, एक क्वेश्चन से याद रखिए, कई बार आ चुका है। पाकिस्तान शब्द का जन्मदाता चौधरी रहमत अली। चौधरी रहमत अली। गांधी जी ने क्रिप्स प्रस्ताव पर क्या कहा था? यह एक आगे की तारीख का चेक है और जिसका Bank नष्ट होने वाला है। इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose. India independence league की स्थापना रास बिहारी बोस। राष्ट्रीय स्वतंत्रता के दौरान काले पानी की सजा के लिए बनाया गया कुख्यात सेलुलर जेल कहाँ था? अंडमान में। आर्य महिला सभा की स्थापना पंडिता पंडित रमाबाई ने। उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में हुए कांग्रेस के विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और आगे चल के आप जानते हैं कि इसके हमारे राष्ट्रपति बनते हैं। पहली बार कांग्रेस के किस अधिवेशन में जनगण मन गाया गया था? 1911 के अधिवेशन में। इस समय कांग्रेस के एक तरह से पार्टी के अध्यक्ष थे Bishan Narayan. Red ribbon express की शुरुआत एक दिसंबर एक छोड़िए। कांग्रेस के अधिवेशन देख लीजिए और इनके अध्यक्ष कई बार पूछ लेता है। सबसे पहले आप देखते हैं कि अठारह सौ अट्ठासी में होता है बंबई में डब्ल्यू सी बनर्जी इसके एक तरह से अध्यक्ष बने। दूसरा होता है अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष बनते हैं। फिर अठारह सौ सतासी का मद्रास में होता है सैयद बदरुद्दीन तैयब जी इसके अध्यक्ष बनते हैं। और याद रखिए प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। अठारह सौ अट्ठासी का इलाहाबाद में होता है जॉर्ज यूले अध्यक्ष बनते हैं और प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ पाँच में बनारस में होता है जी के गोखले। स्वदेशी की मांग बीच में भी होते हैं, लेकिन याद रखिए कि महत्वपूर्ण नहीं है कुछ।
ए स्वदेश की मांग की जाती है। 1906 में कलकत्ता दादा भाई नौरोजी स्वराज शब्द की प्रयोग किया गया सबसे पहले। 1907 में सूरज सूरत रासबिहारी घोष कांग्रेस विभाजन होता है। 1908 में मद्रास में होता है रासबिहारी घोष की घोष की अध्यक्षता में कांग्रेस के लिए नया नया संविधान बनता है। 1916 में लखनऊ में होता है एसी मजूमदार इसके अध्यक्ष बनते हैं। कांग्रेस मुस्लिम लीग के साथ मिल समझौता होता है। 1917 में कलकत्ता में होता है एनी बेसेंट प्रथम महिला अध्यक्ष। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया, कांग्रेस का पहला प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, किसने अध्यक्षता की थी? एनी बेसेंट ने। ठीक है, याद रखिए। अगर पहली भारतीय पूछे तो श्रीमती सरोजिनी नायडू। दिल्ली में होता है 1923 में अब्दुल कलाम आजाद इसके अध्यक्ष बनते हैं और सबसे कम उम्र के अध्यक्ष थे। 1924 में बेलगांव में होता है महात्मा गांधी, एक बार महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की है बेलगांव अधिवेशन की 1924। 1925 में कानपुर में होता है श्रीमती सरोजिनी नायडू प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनती हैं। 1927 में आपका मद्रास में होता है एम ए अंसारी इसकी अध्यक्षता करते हैं। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में होता है पंडित जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता करते हैं। 1933 में कलकत्ता में होता है श्रीमती लानिन नालिन सेनगुप्ता भी जी शामिल कर इसकी अध्यक्षता करती हैं। 1936 में लखनऊ में होता है जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता करते हैं। 1937 में फैजपुर में होता है जवाहरलाल नेहरू पहली बार गांव में हुआ था। 1938 में हरिपुरा में होता है सुभाष चंद्र बोस इसकी अध्यक्षता करते हैं। उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में होता है सुभाष चंद्र बोस इसकी अध्यक्षता अध्यक्ष बनते हैं और बोस इसी में त्यागपत्र दे देते हैं और राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में छियालीस में मेरठ में जे बी कृपलानी, 1946 में दिल्ली में और आपका राजेंद्र प्रसाद। तो ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस इतिहास के। और देखिए ये तो नहीं कह सकते हैं कि कंप्लीट है, क्योंकि आप जानते हैं कि इतिहास कितना बड़ा है। तो इन्हें आप लोग परीक्षा जब भी देने जा रहे हो उस समय आप लोग एक तरह से रिवीजन के पॉइंट व्यू से देख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और पूछे जा सकते हैं ये।